अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Bilal from VideowWaliSarkar और ये वीडियो है मेरा फर्स्ट इंप्रेशन एक ऐसे कार मैन्युफैक्चरर के रिलेटेड जिसने मुझे रिसेंट टाइम में बहुत ज़्यादा एक्साइट किया है, और मैं बात कर रहा हूँ मॉरिस एंड गैरेज की। ये बेसिकली एक ब्रिटिश कार मेकर हैं जो कि pakistani market के अंदर रिसेंटली अपनी गाड़ियाँ लॉन्च कर रहे हैं, और इनकी गाड़ियों के बारे में जो सबसे ज़्यादा एक्साइटिंग चीज़ मेरे लिए है वो ये है कि इसके अंदर काफ़ी ऐसे डिजिटल फीचर्स मौजूद हैं जो कि मेरे अंदर का जो टेक गीक है उसको काफ़ी ज़्यादा पसंद आ रहे हैं। तो रिसेंटली सिर्फ इस चीज़ को चेक करने के लिए आ, मैं इस गाड़ी की टेस्ट ड्राइव करने गया और मैंने वहाँ पर जो चीज़ें नोटिस की वो चीज़ें मैं आपको आज के फर्स्ट इंप्रेशंस के अंदर बताने वाला हूँ। अब इससे पहले कि मैं आज की ये वीडियो स्टार्ट करूँ, मैं दो चीज़ें क्लियर करना चाहूँगा कि एक तो मैं कन्वेंशनल कार एक्सपर्ट नहीं हूँ, जिसका मतलब ये है कि अगर आप बात करते हैं सस्पेंशन की, स्पीड की, पावर की, हैंडलिंग की, तो भाई I am not the right person to talk to. मुझे खुद भी दूसरों के रिव्यूज़ देखने पड़ते हैं। तो ये जो वीडियो है ये एक रिव्यू नहीं है और ना ही इसको एक रिव्यू कंसिडर किया जाए। मैं जो आपको ओपिनियन देने वाला हूँ ये मोस्टली उन कुछ टेक्नोलॉजीज़ के रिलेटेड होने वाला है जो कि मेरे हिसाब से mgpakistan ने इंट्रोड्यूस किए हैं और अपनी प्राइस कैटेगरी के अंदर सिर्फ उसी गाड़ी में मौजूद है और मुझे बहुत ज़्यादा एक्साइट कर रहे हैं। अब mgpakistan के रिलेटेड जो चीज़ मुझे सबसे ज़्यादा एक्साइट कर रही है उनमें एक तो इनके फीचर्स हैं, डेफिनेटली कुछ ऐसे फीचर्स इंक्लूड किए गए हैं जिसके बारे में हम आज बात भी करेंगे जो मेरे हिसाब से इससे पहले इस प्राइस कैटेगरी में नहीं मिले। और दूसरी बड़ी चीज़ ये है कि ये pakistani market की पहली ईवी लॉन्च करेंगे जो कि मेरे हिसाब से वायबल होगी। अब ऐसा नहीं है कि इससे पहले ब्रांड्स लॉन्च नहीं कर रहे, लेकिन एक तरफ हमें कुछ ब्रांड्स मिलते हैं जो काफ़ी अच्छे ब्रांड्स हैं जिनमें आउडी वगैरह आ जाते हैं, जिनने अपने ईवीज लॉन्च किए हैं और वो काफ़ी महंगी हैं। और दूसरी साइड पर हमें स्टार्टअप्स देखने को मिलते हैं जो कि बिल्कुल ही नई कंपनीज हैं और सिर्फ इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के बेस के ऊपर पाकिस्तान में आना चाहती हैं। लेकिन ये जो ब्रांड है ये एक ऐसा ब्रांड है जो कि एक कन्वेंशनल ब्रांड है और ये जो ईवी लॉन्च करने वाले हैं वो एक ऐसी प्राइस कैटेगरी के अंदर होने वाली है जहां पर एक्चुअल में पाकिस्तानी लोग जो है वो शॉपिंग करते हैं। अब mg अभी के लिए जो वेरिएंट लॉन्च कर रही है वो एक्चुअल में ईवी वेरिएंट नहीं है, उसका नाम है MG HS और यही वो गाड़ी है जिसका मैंने फर्स्ट इंप्रेशन आज आपको प्रोवाइड भी करना है। MG HS जो है इसको इंटरनेशनल मार्केट के अंदर वेजल या ये जो टोयोटा की गाड़ियाँ आती हैं इनके साथ कंपेयर किया जाता है, लेकिन अगर आप pakistani market में इसका कंपैरिजन देखते हैं तो इसका इजी कंपैरिजन किया स्पोर्टेज या हुंडई टुसॉन के साथ हम कर सकते हैं, क्योंकि प्राइस कैटेगरीज भी मैच करती हैं और ओवरऑल जो साइज़ है वो भी काफ़ी हद तक मैच करता है। अब ये चीज़ देखने में आएगी कि ये गाड़ियाँ एक्चुअल में परफॉर्म कैसे करती हैं, लेकिन ऑन पेपर इसका जो इंजन है वो 1.5 टर्बो चार्ज इंजन है, जिसका मतलब बेसिकली ये है कि ये जो इंजन है ये थोड़ी सी ज़्यादा टॉर्क आपको प्रोवाइड करेगा और इसका जो हॉर्स पावर है वो भी थोड़ी ज़्यादा है। अगेन इस सब चीज़ के लिए मैं रिकमेंड करूंगा कि आप किसी एक्सपर्ट का रिव्यू देख लें, because I am not the expert in that department. However इस गाड़ी के रिलेटेड जो सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये है कि pakistani market के अंदर एक करोड़ से नीचे आने वाली ये उन कुछ गाड़ियों में है जो एक्चुअल में स्मार्ट हैं। लाइक इसके अंदर जो फीचर्स अवेलेबल हैं वो ऐसे फीचर्स हैं जो कि जनरली हमें pakistani market में देखने को ही नहीं मिलते। फॉर एग्जांपल इसके अंदर सबसे पहली चीज़ तो ये है कि आपको फाइव कैमरास देखने को मिलते हैं। अब ये जो पांच कैमरास हैं ये आपको मल्टीपल फीचर्स प्रोवाइड करते हैं, मल्टीपल असिस्ट प्रोवाइड करते हैं, जिसके अंदर सबसे ऑब्वियस तो है आपका अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल, जिसको पाकिस्तान में रडार भी कहा जाता है। इसका फ़ायदा ये होता है कि नॉर्मल गाड़ियों में जब आप क्रूज़ कंट्रोल लगाते हैं तो आपकी गाड़ी एक पर्टिकुलर स्पीड के ऊपर आ जाती है और उसके बाद अगर आपके सामने कोई चीज़ आती है तो आपको ब्रेक करनी पड़ती है। लेकिन अडेप्टिव क्रूज़ कंट्रोल के अंदर आपकी गाड़ी ये खुद डिटेक्ट करती है कि ओके मेरे सामने कोई चीज़ आ गई है, मुझे स्लो डाउन होना चाहिए, और उसके बाद जब वो चीज़ सामने से हट जाती है तो ये ऑटोमेटिकली अपनी जो स्पीड है उसको दोबारा गेन कर लेता है। आप मोटरवे पर जा रहे हैं, आपके आगे कोई गाड़ी आती है तो ये स्लो हो जाएगा, गाड़ी सामने से हटती है तो ये दोबारा अपनी स्पीड को गेन कर लेगा। ये इसका सिंपल सा मैकेनिज्म है। इसके अलावा यही कैमरास जो एक और चीज़ आपको प्रोवाइड करते हैं वो ये है कि इस गाड़ी के अंदर आपको अपनी पूरी गाड़ी का 360 व्यू भी देखने को मिलता है, जिसको कुछ लोग ड्रोन शॉट, एरियल व्यू या इस तरह के नाम भी देते हैं। और जब आप इंडिकेटर को मूव करते हैं तो इसका कैमरा इतना स्मार्ट है कि इसके सारे जो कैमराज हैं वो आपको थोड़ी सी दूसरी डायरेक्शन दिखाने लग जाते हैं। तो फॉर एग्जांपल अगर आप राइट इंडिकेटर लगाएंगे ये ऑटोमेटिकली राइट इंडिकेटर के साइड वाली जो चीज़ें हैं वो शो करने लग जाएगा, और अगर आप लेफ्ट इंडिकेटर लगाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली कैमराज को थोड़ा सा लेफ्ट वाली चीज़ ज़्यादा दिखाने पर मजबूर करेगा। इसके अलावा जहाँ तक बात है इंडिकेटर्स की, तो इस गाड़ी के अंदर लेन असिस्ट और लेन कीप जैसे फीचर्स भी दिए गए हैं, जिसका मतलब ये है कि अगर आप गाड़ी का स्टीयरिंग छोड़ देते हैं और आप हाईवे पर जा रहे हैं तो ये कोशिश करेगा कि आपकी जो गाड़ी है वो अपनी लेन में ही मौजूद रहे, और अगर आपकी गाड़ी लेन से बाहर हो रही है तो ये उसको ऑटोमेटिकली अंदर लेकर आएगा। और अगर आप हाईवे पर जा रहे हैं और आप गाड़ी को लेन से खुद भी मोड़ते हैं और आपने इंडिकेटर को ऑन नहीं किया हुआ तो आपको बाकायदा एक वाइब्रेशन फील होगी अपने स्टीयरिंग व्हील के अंदर, जो कि आपको ये जाहिर कराएगी कि आपकी जो गाड़ी है आप उसको मूव कर रहे हैं और आपने जो इशारा है वो नहीं लगाया। लेकिन अगर आप फिर भी मूव कर जाते हैं तो then फिर गाड़ी मूव कर जाएगी। यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग फीचर जो कि मेरे हिसाब से एक छोटी हाईलाइट है लेकिन काफ़ी मज़ेदार है, वो ये है कि इसके पूरे इंटीरियर के अंदर आपको एम्बिएंट लाइटिंग देखने को मिल जाती है, और ये जो लाइट है ये आप अपनी मर्ज़ी से कंट्रोल कर सकते हैं, तो इसको जो भी आप कलर देना चाहते हैं आप दे सकते हैं। और वैसे जब आप इसके मोड्स को चेंज करेंगे, यानी कि स्पोर्ट्स मोड में डालेंगे या इसको नॉर्मल मोड में चलाएंगे, तो ये उस टाइम पर भी चेंज होती है। इसके अलावा यहाँ पर एक और चीज़ जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है और मेरे हिसाब से हमें अगेन pakistani market में इस प्राइस कैटेगरी में नहीं मिलती, वो हीटेड सीट्स हैं। इस गाड़ी के अंदर जो सीट्स दी गई हैं फ्रंट साइड वाली, वो हीटेड सीट्स हैं जिनको आप कंट्रोल कर सकते हैं। और ये सारा जो कंट्रोल है ये आपका बेसिकली जो 10 इंचेस 10.2 इंचेस का मल्टीमीडिया डिस्प्ले आप उसी के थ्रू करते हैं। इनफैक्ट इसके एसीज भी वहीं से कंट्रोल होते हैं, तो आपको सारे जो कंट्रोल्स हैं वो वहीं पर देखने को मिलते हैं। इसके अलावा जैसे मैंने आपको बताया है कि ये गाड़ी टेक्नोलॉजी वाइज काफ़ी सॉलिड लग रही है मुझे, तो इस गाड़ी के अंदर एक और चीज़ जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है वो ये है कि इसके फ्रंट डोर्स के अंदर आपको बेसिकली पीछे से आने वाली ट्रैफिक के लिए सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आप दरवाज़ा ओपन कर रहे हैं और पीछे से कोई ट्रैफिक आ रही है तो ये लाइट जला देता है, जिससे आपको पता लग जाता है कि आप दरवाज़ा पूरा ओपन ना करें। वो बॉलीवुड मूवीज़ वाला सीन ना होना कि आप दरवाज़ा ओपन करें तो कोई साइकिल वाला या मोटरसाइकिल वाला बेचारा उड़ जाए, तो वो जो चीज़ है वो भी इसके अंदर काफ़ी अच्छी मुझे लगी है। इसके अलावा एक और चीज़ जो कि इसको काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार बना देती है, वो ये बात है कि इस गाड़ी के अंदर अगर आप बात करते हैं छोटी-छोटी चीज़ों की, तो उनमें अगर आप सीट बेल्ट की बात करते हैं तो नॉर्मली गाड़ी के अंदर जो फ्रंट पैसेंजर्स होते हैं उनकी सीट बेल्ट के निशान आ रहे होते हैं। यहाँ पर आपको सारे जो पैसेंजर्स हैं उनकी सीट बेल्ट के निशान आएंगे। तो अगर किसी भी पैसेंजर ने बैक सीट पर भी सीट बेल्ट नहीं लगाई हुई तो you get that notification आपके अपने क्लस्टर के ऊपर। इसके अलावा इस गाड़ी के अंदर मुझे काफ़ी ऐसे फीचर्स नज़र आए हैं जो कि इससे पहले हम किया स्पोर्टेज या हुंडई टुसॉन पे देख चुके हैं, तो मैं उनको इन जनरल इंक्लूड नहीं कर रहा। लेकिन panoramic sunroof, automatic tail gate, उसके अलावा अच्छी क्वालिटी का डिजिटल सिस्टम जिसके अंदर आपको मल्टीमीडिया मिल जाता है वो अवेलेबल है यहाँ पर। और बेसिकली इसका जो इंटीरियर है वो अगर इस प्राइस कैटेगरी आप किसी भी गाड़ी को कंपेयर करेंगे तो मेरे हिसाब से इसका थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर इंटीरियर है। ऑल्दो अभी ये ट्रॉफी एडिशन लॉन्च हो रही है, I don't know कि ये बाद में भी यही गाड़ी देते रहेंगे या कुछ टाइम चलने के बाद बस वो ट्रॉफी एडिशन स्टार्ट में आएगी और कहेंगे ये तो हमारी इंट्रोडक्टरी चीज़ थी, तो उसके ऊपर हमें ज़रूर देखना पड़ेगा। और अगेन इस गाड़ी के अंदर सुपर स्पोर्ट्स मोड अवेलेबल है। MG क्योंकि अपने डीएनए के अंदर एक स्पोर्ट्स कार कंपनी रही है, तो इस गाड़ी के अंदर जब आप इंटीरियर में भी बैठेंगे तो आपको काफ़ी ऐसी चीज़ें नज़र आएंगी जो कि एक स्पोर्ट्स कार वाली फील देती हैं। यहाँ पर काफ़ी खूबसूरत इंटीरियर है, बकेट सीट्स दी गई हैं जो कि ऑटोमेटिक हैं, by the way electric seats हैं। उसके अलावा यहाँ पर अगर आप बात करते हैं क्लच की, तो यहाँ पर ड्यूअल क्लच यूज़ किया गया है जिस तरह होंडा के वेजल के अंदर भी आता है, और सेवन स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो कि आपको कार एक्सपर्ट्स मेरे से बेहतर बता देंगे। लेकिन फॉर the time being जो चीज़ सबसे ज़्यादा मुझे पसंद आ रही है वो ये है कि ये पाकिस्तान के अंदर करोड़ से नीचे लॉन्च होने वाली पहली गाड़ी है जिसके बारे में मैं कह सकता हूँ कि वो एक्चुअल में स्मार्ट है और इंटरनेशनल लेवल के सेफ्टी फीचर्स के साथ आती है। तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोगों ने बताना है कि इस गाड़ी के रिलेटेड आपके क्या ओपिनियंस हैं। पर्सनली मुझे गाड़ी बहुत ज़्यादा पसंद आई है, आउटर लुक भी काफ़ी अच्छी है, इंटरनल भी काफ़ी अच्छे रहे हैं। ऑब्वियसली जब भी कोई नई गाड़ी आती है तो उसके ऊपर स्केप्टिसिज्म थोड़ा ज़्यादा होता है। लाइक आप मोबाइल लेते हैं, अगर नहीं पसंद आता आप भेज देते हैं ना, गाड़ी में आप नहीं कर सकते क्योंकि गाड़ी पाँच साल छः साल चलनी होती है। तो मार्केट में इसकी परफॉर्मेंस कैसी रहती है, ये कितनी रिलायबल रहती है, वो तो देखने में आएगा। लेकिन अभी के लिए अगर आप फीचर टू फीचर कंपेयर करते हैं तो yes, MG is providing more features. और इसके अलावा MG शायद पाकिस्तान का वो पहला ब्रांड बने जो कि ईवी की मार्केट को मैसेज को टारगेट कर सके ना, क्योंकि ये उस सेगमेंट में ईवी लेकर आ रहे हैं जहाँ पर पाकिस्तानी ज़्यादा ईवी को परचेज करना चाहेंगे। ना ये बहुत महंगे हैं और ना ही ये बहुत सस्ते हैं। तो इसकी जो ईवी व्हीकल है उसके बारे में भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। मुझे कमेंट्स में बताइएगा कि आपके क्या ओपिनियंस हैं इस गाड़ी के रिलेटेड। और बाय the way जितने भी फीचर्स मैंने यहाँ पर आपको एक्सप्लेन किए हैं, ये सारे फीचर्स आप इकट्ठे भी चला सकते हैं और आप एक एक करके भी चला सकते हैं, तो it totally depends upon you. इसके अंदर और भी काफ़ी फीचर्स थे जिनको शायद मैं मिस कर रहा हूँ, क्योंकि इस गाड़ी को मैंने इतना ज़्यादा टाइम नहीं चलाया कि मैं आपको फुल ओपिनियन दे सकूँ। लेकिन अगर मैं चलाऊंगा तो मैं आपको इसका जो रिव्यू है वो भी प्रोवाइड कर दूंगा। चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो में इतना ही। दस फिलहाल साइनिंग ऑफ, अल्लाह हाफिज़।